गुड मॉर्निंग फ्रेंट स्वागत है आपका आपके अपने चैनल इडू साला में इस वीडियो में हम लोग द्रिष्टी का वार्सी की करेंट अफेर देखेंगे हम लोग वर्स भर की 100 महत्पूर्ण कोश्चन देखने वाले हैं जो द्रिष्टी ने दिया है और आपको पता ही है द्रिष्टी पब्लिकेशन की बुक कितनी अच्छी होती है और इंपोर्टिन कोश्चन भी इस ने दिया है तो चलिए फिर इसको स्टार्ट करते हैं स्टार् करते हैं फ़र्स्ट है इसमें निमलीखित में से किस राजने हाल ही में फिल्म निरमान छेत्र को उदोग का दर्जा देने के लिए नए फिल्म पॉलिसी बनाई है तो यह बिहार है ठीक है बिहार हाली में हिमाचल परदेश में संपन विधान सवा चुनाओ के परदेश के मुख मंत्री के रूप में कौन चुने गया है सुखविंदर सिंग सुखु किस देश के राश्पति को टाइम पर्सन ऑफ द इयर 2022 चुना गया है तो किस देश के है यूक्रेन के ठीक है यूक्रेन के नेक्ष है फोप्स द्वारा जारी दुनिया की सौ सबसे सक्त साली महिलाओं की सूची में सिर्षस्थान किसे दिया गया है तो ये सिर्षस्थान है उर्सूला ओन डेर लेन ठीक है उर्सूला ओन डेर लेन भारत ने जी ट्वेंटी ग्रूप की अध्यक्षता कब संभाली है तो ये एक दिसंबर 2022 को संभाली है एक दिसंबर 2022 को बिहार क कुर्णी विधान सभा के लिए उपचुनाओं में किस दल के पड़ते आसी ने जीत हांसिल की है तो ये भारतिये जनता पार्टी ने भारतिये जनता पार्टी ने नासा और फ्रांसी सी अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा अंतराष्टिये मिसन सोट को कब लॉंच किया गया है त तो इसरो के अध्यक्ष किस ने किया है इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ ने किया है भारतिय ओलंपिक संग के पहली महिला अध्यक्ष चुना गया है पीटी उसा को बिहार में नाबाड हाट मेला का आयोजन कहां किया गया तो ये पटना में किया गया है 13 दिसंबर 2022 को किस ने होकी 20 कप ट्रोफी का अनावरन किया है विकेंद्रिय मंत्री अनुराग ठाकुर्ने नेक्स देखते हैं 14 दिसंबर 2022 को दोहा के कतर में फिफा वर्ल्ड कप 2022 के फाइनल मेच में अर्जेंटीना ने किस देश को हरा कर किताब अपने नाम किया है तो ये किस देश को फ्रांस को हरा कर ठीक है फ्रांस को हाली में सात्वे भारत जल परभाव सिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया तो ये कहां नई दिल्ली में किया गया हाली में परधान मंत्री ने कहां पर मोपा अंतराश्टिय हवाई अड़े का उदगाटन किया है तो यह आपका हो जाएगा गोवा ठीक है गोवा में नॉमबर दिसंबर 2022 में न्यूजिलेंड में हुए कॉमन वेल्थ लिप्टिंग में बिहार की क्रीती राज सिंग ने कुल कितने सुवन पदक जीते हैं तो ये छो ठीक है छो पदक किन्होंने जीता है बिहार में बजरिपात से बचाने के लिए किस यंत्र को लगाने की घोसन की गई है किस अंतराष्टी संगठन द्वारा 2022 में बैस्विक जलवायु की स्थिति की रिपोर्ट जारी की गई है तो ये हो जाएगा बीस्वे मौसम बिज्ञान संगठन के द्वारा प्रधानमंति नरेंद्र मोदी ने कहां पर एस्टैचू अप्रस्पेरेटी का आनाव परन किया है तो ये बंगलूरू में ठीक है बंगलूरू में किया है बिहार के किस थर्मल पावर को स्वर्ण सकती सुरक्षा पुरस्कार परदान किया गया है तो ये कहल गाओं को परदानमंति नरेंद्र मोदी द्वारा लॉंच किये गया आगामी जी ट्वेंटी 2023 की थीम क्या है इसका थीम है वसुधय कुटूम्बकम भारतिय अंतराश्टिय फिल महसों के तिरपन्वे संसकरन समारों में किसको सत्य जीतरे लाइफटाइम अचीमिन पुरसकार से सम्मानित किया गया है तो ये कारलोस सौरा को किया गया है बिहार में चित्र गुप्त समाजिक सं स्थान की ओर से दीनानात सरन सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया है तो ये प्रोफेसर सुधा सिना को प्रोफेसर सुधा सिना नेक्षे हाली में जारी नेटवर्क रेडिनेस इंडेक्स में भारत का स्थान इसमें भारत का स्थान जो है एक सठवा है यहार में लक्षमी बा इन्सन के रूप में दी जाएगी तो ये 3600 रुपए, 32 में 2Dio की रूप में, कौन बने है, तो ये रितु राज अवस्ति, रितु राज अवस्ति बने है, 22 वे बिधी राज की अध्यक्ष संjointराश, जलवायू, सिखर, सभी मेलन, COP27 का कहां आयोजन किया गया है, तो ये है सर्म अलसेख में नेक्स्ट है 14 नॉम्बर 2022 को किस खिलाडी को देश का सरोच्चे खेल सम्मान मेजर ध्यानचन्द खेल रत्न पुरसकार के लिए चैनित किया गया है तो ये है सरद कमल अंचता सरद कमल अंचता बिहार का कौन सा जिला 100% डिजिटल बैंकिंग वाला पहला जिला बन गया है तो ये है जहानाबाद यूर 2.0 योजना को की सुरवाद निम्न में से किस के लिए किया गया है तो ये हो जाएगा यूआओं को रोजगार देने के लिए स्वक्ष सरविक्षन 2022 रैंकिंग में सबसे स्वक्ष सहर निम्न में से किसे घोसित किया गया है इन दोर को ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 के 15 हुए संसकरन में भारत को निम्न लिखित में से कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है तो ये है 107 हंगर इंडेक्स में बिहार राज में पहला मल्टी मॉडल लोजिस्टिक पार्क कहां बनेगा तो ये पटना में बनेगा माउंट एरेश्टपर तिरंगा लहराने वाली बिहार की कौन सी परवता रोही है तो ये अनीसा दूबे ठीक है अनीसा दूबे राश्पति दरौबदी मूर्मू ने सुविधा परम कामरूप का उदगाट अन्निम्न में से कहां किया है तो ये आयाइटी गुहार्टी में में 37 स्टेट सुटिंग चेंप्यंशिप में बिहार की कौन सी खिलारी ने गोल्ड मेडल जीता है तो ये ससी पांडे ने जीता है ससी पांडे ने शक्षता सरवेक्षन 2022 में पटना कौन सी अस्थान पर पहुँच गया है तो ये 38 अस्थान पर साइबर सुरक्षा अभ्यास का आयोजन निम्न में से किन संस्थानों ने किया है तो ये हो जाएगा उप्युक्त सभी ने सर्ट इन पावर एक्स और पावर सर्ट इस सब ने किया है नेक्ष्ट है The Philosophy of Modern Song नाम पुस्तक निम्न में से किस के द्वारा लिखी गई है तो ये बॉब डाइलन ठीक है बॉब डाइलन के द्वारा निम्न में से किसे 2022 का रसायन सास्तर का नोबल पुरसकार दिया गया है तो ये सभी है कैरोलीना, बटोडनी, बैरी सार प्लेस और मोटन मेरलल्स ये सारे ही रसायन सास्तर के नोबल पुरसकार इनको मिला है परधानमंति नरेंद मोदी ने सेंट्रा, सेंट्रल विष्टा प्रोजेक्ट के एक हिंसे को राष्ट को समर्पित किया है तो इस हिंसे का नाम परवर्तित करके क्या रखा गया है? इसका नाम रखा गया है कर्तब्य पत्थ इने इसको ने भारत के किन सहरों को ग्लोबल ओफ लर्निंग सिटीज में सामिल किया है तो ये निलामबूर तिरसूर वारंगल को मुखमंतरी ग्रामिन सोलर स्टीट लाइट योजना का सुभ आरंभ ये 15 सितंबर 2022 को किसे रक्षा अनुसंदा ने उन्विकास संगठन का द्याच निउक्त किया गया है? तो ये हो जाएगा डॉक्टर समीर वी कामत को छटे एसिया पेसेफिक डेफ बैडमिन्टन परतियोगिता में बिहार की कौन सी खिलाडी ने तीन पदक जीते हैं तो ये रितिक आनन्ने जीता है, रितिक आनन्ने 16 सितंबर 2022 को भारत का वह सहा जिसे हाली में S.C.O. परियाटन और संस्कृतिक राजधानी के रूप में नामित किया गया है ठीक है? तो ये हो जाएगा ये वारा नसी को ठीक है? वारा नसी निमलिखित में से किस फिल्म को 67 फिल्म फिल्म फियर अवार्ड प्रदान किया गया है? तो ये है सेर साहा हाली में उदगाटित देश के सबसे बड़े रबबड ड्रैम जो है उसकी लंबाई बताना है तो ये 411 मिटर है वर्ष 2022 का यूएस ओपन टेनिस टूर्णामेंट का फाइनल मुकाबला निमन में से किस खिलाडी ने जीता है तो ये कारलेस अलकोज ने किस देश ने एसिया कब 2022 का खिताब अपने नाम किया है? तो ये सिरलंका ने मानोबिका सुचकांग 2020 में 1991 देशों की सूची में प्रतम अस्थान किस देश को परदान किया गया है? तो ये स्विर्जल लेंड को बिस्मिल्ला खान अंतराष्टिय सम्मान समारो 2022 में किस बेक्ति को लाइफटाइम अचीमिंट अवार्ड प्रदान किया गया है? तो ये आरके सिनहा को हाली में जारी बैस्विक बितिये केंदर सुचकांक में दुनिया का कौन सा सहर सबसे पसंदीदा बितिये केंदर के रूप में सिर्स पर है? तो ये निव्यार्क है 11 अगस 2022 को भारत के उपराश्पती का पद ग्रहन करने वाले जगदीब धनकर का उपराश्पती के रूप में क्या क्रम है? बताना है 12568.97 करोर रुपय है बिहार के किस क्रीसी उतपाद को GI टेग परदान किया गया है ठीक है GI टेग दिया गया है मिथिला मखाना को हाल में हाली में राश्मंडल खेल 2022 का आयोजन तो ये हो जाएगा इंगलेंड में हुआ था सैन अभ्यास अलनजाह का आयोजन भारा तरकीज देश के मद हुआ है तो ये हो जाएगा ओमान ठीक है ओमान के साथ हुआ है अंतराश्टिय पैरा बेडमिंटन भिहार के अरबाज अंसारी ने इसमें कौन सा पदक जीता है अंतराश्टिय पैरा बेडमिंटन में तो ये हो जाएगा आपका कांस पदक जीता है आठगर्ज 2022 को संपन हुए कौमन विल्थ गेम्स में भारत को कुल कितने पदक मिले है तो ये 61 पदक जीता है भारत ने बिहार के किस कॉलेज में अस्थापित पुरानी खोगोलिये बेश साला को उनेसको की धरोहत सुची में सामिल किया गया है तो ये लंगट सिंग कॉले किस जीले में मौरिशन भावन परिसर में नया म्यूजियम बनाया जाएगा तो किस जीले में है पटना में है 17 प्रवासी भारतिये दिवस सम्मेलन जनवरी 2023 में कहां आयोजित हुआ है तो ये इन दोर में हुआ है बिहार के गाउं के विकास के लिए 15 भी बित आयोग किसे के अधार पर केंदरी ने कितनी रासी तो ये कितनी रासी दी है तो ये है 1152.60 करोर रुपए स्वामी रामा नूजर चार से संबंधित एस टैच्यू आउप पीस का अनावरन कहां किया गया है तो ये स्री नगर में किया गया है रंजी ट्रॉफी 2021 का खिताब किस टीम ने जीता है मध्य परदेश ने जीता है मिस इंडिया वर्ल 2022 का किस ने जीता है तो ये सिन्नी सेटी ने जीता है है येले पासपोर सुचकांग 2022 में भारत का अस्थान बताना है तो सतास्यवा अस्थान है राश्टिये MSME पुरसकार 2022 मे बिहार को कौन सा पुरसकार मिला है बिहार को दूसरा पुरसकार मिला है G20 हे तु भारत का नया सेरपा किसे नियुक्त किया गया है तो ये अमिताब कांत को खाद सुरक्षा सुचकांग दो हो जारी 22 में बड़े राज्यों में कौन सा राज पहले अस्थान पे है तमिलाडू है ठीक है तमिलाडू बिहार के गिद्धेस्व और परवत पर प्राचीन सैल चित्र पाए गये है तो यह परवत किस जिले में इस्थत है तो यह जमूई में है भारतिय लेखी का गितांजली स्री को किस पूस्तक के लिए अंतराश्टिय बुकर पुरसकार 2022 मिला है तो यह है टॉम आफ सैंड फ्रेंच ओपिन 2022 में पुरू सेकल वर्ग में परतियस परदा किसनी जीता है तो यह राफिल न डालने बैस्विक सतत्विकास रिपोर्ट 2022 में भारत का कौन सा अस्थान है तो इसमें भारत का 121 वा अस्थान है तो यह है प्लग एंड प्ले अंतराश्टिय योग दिवस 2022 की थीम क्या है तो मानावता के लिए योग मानावता के लिए योग स्रेष्ट योजना का संबंध है अनुसूचित जन जाती के छात्रों से 24 मई 2022 को क्वार्ड सिखर सम्मेलन का योजन हुआ तो यह जापान में हुआ बिहार के किस जिले में मेगा इंडर्श्ट्रिय पार्क और ट्राइपोड बनाने का निर्ने लिया गया है तो यह है गया में अंतराष्टिय संग्रहाले दिवस 2022 की थीम क्या है तो इसकी थीम थी संग्रहाले की सक्ति नेक्ष्ट है संग्रहाले की सक्ति भारत के दूर संचार मंत्री अस्वनी बैसनों ने चोदव मई 2022 को किस पोर्टर को लौच किया है तो ये पोर्टर है गती सक्ति संचार बिहार के आगनबाड़ी कारिकरताओं को किस योजना के तहत कोसल विकास किया जाएगा तो ये है सुनंदनी कारिकरम किस जगह पर बिहार में किस जगह पर मा गंगा के 101 मीटर उची परतीमा अस्थापित की जाएगी तो ये है सबलपूर में कौन सा गाउं सौर उर्जा से संचालित होने वाला भारत का पहला पंचायत बन गया है तो ये पल्ली है not just a night watchman my innings and the bccci ये पुस्तक जो है किसने लिखा है तो ये बिनोद राय ठीक है बिनोद राय ने विहार के किस जीले में monkey पार की अस्थापना की जा रही है तो ये अररिया में पृतिजर आर्किटेक्चर पुरसकार 2022 का विजेता रहा तो ये फ्रांसिस केरे रहें वर्ष 2026 में राश्ट मंडल खेल कहां आज उत हुआ है तो ये आस्टेलिया में किये जाएंगे भारत के किंदो सहरों को सयुक्त राश्ट खाद दे और क्रिसी संगठन तथा आर्बर डे फाउंडेशन द्वारा ट्री सिटीज ऑफ दा वर्ल 2020 के रूप में मानियता मिला है तो ये मुंबई और हैदराबाद को चो सठवे ग्रेमी अवार 2022 के अंतरगत किस भारतिय मूल के संगीतकार को विभिंट सरेनियों में प्रसकृत किया गया है तो ये उप्युक्त दोनों फालगुनी साह और रिकी केज को नेक्स देखते हैं बिहार के किस जीले में दूसरा तारा मंडल बन रहा है तो ये दरभंगा है 13 अप्रेल 2022 को कुछ रोक के लिए अंतराश्चे गांधी पुरसकार 2021 किस किसे परदान किया गया तो ये डॉक्टर भूसन कुमार को हाली में अस्थापित लता दिनानात मंगेश कर पुरसकार सर परथम किने परदान किया गया है ये परदान मंतरी नरेंद्र मोदी को किस भारतिय महिला बैडमिंटन खिलारी ने हाली में स्विस ओपन 2022 के महिला एकल का खिताब जीता है तो ये पीवी सिंधुने जीता है सरकार ने यूक्रेन में फसे भारतिय चात्रोव नागरेकों को सुरक्षित निकाला है तो ये है ओपरेशन गंगा भारत का पहला डिजिटल वाटर डेटा बैंक एक्वेरियम किस राज में लॉंच किया गया है तो ये करनाटक में हाली में 14 भारत जापान वार्षिक सीखर सम्मेलन कहां आयोजित किया गया है तो ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया है ठीक है नई दिल्ली में तो इस तरह देखिए आपके ये 100 कोश्चन कंप्लेट हो गए अब हम लोग अगले वीडियो में वन लाइनर कंप्लेट करेंगे चलिए तो फिर मिलते हैं अगले व वीडियो में